मैं इसको विश्वा सकता हूँ कि अगर सही में इन्वेस्ट करेंगे ना इन्वेस्टमेंट का फायदा है एजूकेशन इन्वेस्टमेंट है अब एक छोटी काहनी की सुनाता हूँ इंडोनेशिया में यह हुआ था इंडोनेशिया में हुआ था सुनामी हुआ था इंडोनेशिया में नदे खिनारे एक लड़की घड़ी थी UK बाली ब Accept उनके साथ ही गण जो समझ गया उनके साथ दौडना चुरू किया 2 की लो अंदर के तर चले अरे पानी जा रहा है चलो मचली बहुता है ये है वो है पानी की तरह अंदर चलेगे करीब आदा किलोमेटर पानी चलेगे अंदर लो सब पानी में चलेगे ये बच्ची बोलते रहा और इसने क्या किया चलेगे मकान को उपर दोड करें अपने साथियों के साथ वितिन टेन मिनिट्स पानी जो हो से आ गया इंटर पानी करीब 10-12 फीट उपा आ गया जो चला गया हूँ भी मागए जो खड़ा था हूँ भी मागए इस बच्ची से मीडिया ने पूछा वह आप कैसे बच्ची है बोला कि हमको आठवां ग्लास में यूके में पढ़ाई किया गया था अब फोटोग्राफ दिया था वीडियो दिखाया था कि यही सुनामी होती है तो हम समझेए इंवेस्मेंट में बहुत फाइदा है हम लोग मिलका कि इंवेस्ट करें बच्चों के लिए बहुत फाइदा होगा